Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका second very short answer type question की, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो है आपका, जो हम बात कर रहे हैं very short answer type question की, ठीक है। Very short answer type question, इसमें आपका सेकंड क्वेश्चन है, कह रहा है लिग्यूल, ठीक है, लिग्यूल पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। Write a short note on ligules. तो लिग्यूल्स पर आपको क्या करना है, एक शॉर्ट नोट लिखना है, ठीक है। लिग्यूल्स आकर होता क्या है, बस इतना ही बताना है, बस आपका जो है लिग्यूल हो जाएगा। आंसर कह रहे हैं लिग्यूल वास्तव में सिलेजिनेला, किसका, सिलेजिनेला, जो कि आपका क्या है, टेरिडोफाइट का एक पौधा है, में पाई जाने वाली एक झिल्ली नुमा संरचना है। कैसी है, सिलेजिनेला, सिलेजिनेला में पाई जाने वाली एक झिल्ली नुमा संरचना है, जो सदैव पत्ती के कक्षक में कहाँ उपस्थित रहती है, पत्ती के कक्षक में उपस्थित रहती है। इसकी मोटाई केवल एक या दो सेल्ड होती है, यानी कि यह एक या दो कोशिका मोटी होती है, ठीक है। कितनी मोटी होगी, एक या दो कोशिका मोटी होगी। इसे दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन से हैं दो भाग, सबसे पहला आपका एक हो जाएगा ग्लाइसोपोडियम। क्या है आपका, फर्स्ट आपका है ग्लाइसोपोडियम, ठीक है, जो कि लिग्यूल का भाग है। यह है आपका बल्बस फुट, ठीक है, क्या, यानी कि बल्ब, बल्ब पैर, बल्ब पैर जैसी संरचना है, ठीक है। किसकी तरह है, बल्ब पैर जैसी, जैसी संरचना है। कौन, ग्लाइसोपोडियम, जो लिग्यूल के आधार पर उपस्थित होती है। कहाँ, लिग्यूल के आधार पर, ठीक है, उसके बेस पर ये पाई जाती है, ठीक। ये हो गया आपका ग्लाइसोपोडियम, ठीक है। दूसरा है आपका बॉडी ऑफ लिग्यूल, लिग्यूल का बॉडी, ठीक है, या उसका शरीर। तो लिग्यूल का यह भाग सदैव हवा में उपस्थित रहता है। कहाँ रहता है आपका, जो लिग्यूल, अगर हम बॉडी की बात करें, ठीक है, लिग्यूल की, तो लिग्यूल का जो बॉडी होता है वो कहाँ रहता है, मान लो ये क्या है आपका जड़ या राइजॉइड्स, तो बीच में कुछ इस तरह से जो रहेगा हवा में, ये क्या होगा आपका बॉडी ऑफ लिग्यूल, ठीक है। तो कहाँ रहता है, ये सदैव हवा में उपस्थित रहता है और यह पतला एवं झिल्ली नुमा, कैसा होगा, झिल्ली नुमा होता है, ठीक है, पतला होता है और कैसा होता है आपका, झिल्ली के समान ये संरचना होती है, ठीक है। क्या बॉडी ऑफ लिग्यूल कह रहा है, लिग्यूल, लिग्यूल का जल अवशोषण करने वाले अंग के रूप में कार्य करता है, करता है, ठीक है। लिग्यूल किसकी तरह कार्य करता है, जल अवशोषण करने वाले अंगों की तरह कार्य करता है आपका लिग्यूल, ठीक है। तो ये क्या करता है आपका, जल का अवशोषण करता है और ऊपर तक यानी कि पौधे के अन्य भागों तक पहुंचाता है, ठीक है। तो जल अवशोषण की तरह कार्य करता है आपका लिग्यूल, और इसके दो भाग हैं आपके ग्लाइसोपोडियम और एक क्या हो जाएगा आपका बॉडी ऑफ लिग्यूल, ठीक है। तो यहाँ से ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है आपका, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप, तो इसमें आपको बस इतना ही लिखना है, इससे ज़्यादा नहीं लिखना है, ठीक है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video.